नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। एक और ट्रेडिंग वीक कंप्लीट हो चुका है और मार्केट में हमें तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। nifty 50 18,500 के ऊपर क्लोज हो चुका है, डेढ़ परसेंट की तेज़ी नजर आती है, 400 पॉइंट की रेंज में मार्केट ने ट्रेड किया है, तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। तो नेक्स्ट वीक मार्केट से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कौन से स्टॉक्स पे फोकस कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले F I I D I I activity के बारे में बात करते हैं। पहले तीन दिन एफ I I's ने सेलिंग की, डी I I's ने बाइंग की। मोर और लेस आपको यहाँ पर उतनी ही बाइंग होती हुई नजर आई थी। ऑफकोर्स थोड़ी सी कम देखने को मिली, लेकिन अच्छा खासा एब्जॉर्ब करने की कोशिश की थी। लास्ट दो दिन में एफ I I's ने यहाँ पर बाइंग की है, जबकि डी I I's ने कोई खास सेलिंग यहाँ पर नहीं की है। यहाँ पर 25 नवंबर को ठीक है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन यहाँ पर अच्छा खासा डिफरेंस है। 24 नवंबर को आपको एफ I I's की तरफ से तगड़ी बाइंग होती हुई नजर आती है और डी I I's की तरफ से उतनी सेलिंग देखने को नहीं मिली है। ओवरऑल इंस्टीट्यूशंस की तरफ से थोड़ा सा हमें पॉजिटिव इंपैक्ट ही नजर आता है। क्रूड ऑयल के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे क्रूड ऑयल में यहाँ पर गिरावट देखने को मिली, रिकवरी देखने को मिली। रिकवरी थोड़ी सी अच्छी हो गई थी, यहाँ से ऊपर जा सकता था, कोशिश की, लेकिन वापस ये सपोर्ट हमें टूटता हुआ नजर आया और ये लेवल भी हमें टूटता हुआ नजर आता है। तो क्लियरली क्रूड ऑयल नीचे आ रहा है, हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। नेचुरल गैस के बारे में बात करें तो यहाँ पर ये तेज़ी की उम्मीद लेकर जाग रहा है। यहाँ पर आप देख पाएंगे कंटिन्यूसली ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 600 का लेवल है, ये लेवल अगर यहाँ पर टूट जाता है तो वापस नेचुरल गैस आपको ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। गोल्ड के बारे में बात करें तो गोल्ड में ओवरऑल साइडवेज ट्रेंड ही हमें चलता हुआ नजर आता है, लेकिन फिलहाल थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि रेंज आपको शिफ्ट होती हुई नजर आ सकती है। देख पाएंगे कि यहाँ पर तेजी आई, गिरावट आ गई, तेजी आई, फिर यहाँ पर ये कंटिन्यूस तेजी के बाद 52,000 होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये 52,000 होल्ड कर जाता है तो यहाँ पर आपको और तेजी देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर 52,000 होल्ड नहीं होता है तो वापस इसी प्रकार से ये चैनल में आपको ये ट्रेड करता हुआ नजर आएगा, वापस 51,000 के चांसेस बन सकते हैं। यूएसडी आईएनआर के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे रुपी में आपको यहाँ पर स्ट्रेंथ देखने को मिली, वापस वीकनेस देखने को मिली। अब ये एक इंपॉर्टेंट लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अगर 82 का लेवल टूट जाता है तो रुपी और वीक हो सकता है, लेकिन अगर 82 का लेवल नहीं टूटता है तो वापस आपको यहाँ पर रुपी स्ट्रांग होता हुआ नजर आ सकता है। एस एन पी 500 के बारे में बात करें तो यूएस मार्केट में भी आपको एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन यहाँ पर नजर आती है। ये रेजिस्टेंस ऑलरेडी कई बार टेस्ट हो चुका है और फिलहाल यहाँ पर आप देख पाएंगे आपको प्रॉपर प्राइस एक्शन के साथ ही एस एन पी 500 ऊपर जाने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। जब तक 3800 के ऊपर है अच्छी बात है, यहाँ पर वॉलेटिलिटी हो सकती है, लेकिन ओवरऑल ये बुलिश ही रहने वाला है जब तक ये 3800 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट वीक इंपॉर्टेंट इवेंट्स के बारे में बात करें तो ट्यूसडे को यूरोजोन इकोनॉमिक सेंटीमेंट का डेटा आने वाला है। वेनसडे को जीडीपी ग्रोथ रेट का डेटा है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्सडे को इंडिया मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा आने वाला है, इस पर नज़र बनाकर रखनी है। और फ्राइडे को आउटस्टैंडिंग बैंक लोन ग्रोथ का डेटा आने वाला है। मेन तो है जीडीपी का डेटा जिस पर हमें फोकस करना है।
nifty 50 के चार्ट पर आप देख पाएंगे कंटिन्यूअस मोमेंटम यहाँ पर नजर आता है, कंटिन्यूअसली nifty ऊपर जाने की कोशिश करता हुआ नजर आता है और वहाँ पर ऑफकोर्स सक्सेसफुल भी हो रहा है। अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर है, 60 प्लस का डेली आरएसआई चल रहा है पूरे नवंबर, तो मोमेंटम ओवरऑल अच्छा देखने को मिला है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे अभी 18,000 का लेवल तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, उसमें कोई डाउट नहीं है। और ये जो रेजिस्टेंस है फिलहाल हमें टेस्ट होता हुआ नजर आता है। यहाँ पर ऑलरेडी आपको एक पॉज कैंडल देखने को मिली है, जैसा कि हमने डिस्कस किया था, एक पॉज कैंडल हो चुकी है, उसके हाई के ऊपर निकल चुका है। एक और वीक अभी यहाँ पर कंटिन्यूएशन में हमें देखने को मिल सकता है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि नेक्स्ट वीक भी मार्केट हमें ट्रेंडिंग देखने को मिल सकता है, ऊपर जाने की कोशिश करता हुआ नजर आ सकता है। अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 18,000 का तो है ही, लेकिन अभी 18,250 भी एक अच्छे खासे सपोर्ट की तरह काम करता हुआ नजर आएगा। और रेजिस्टेंस के बारे में बात करें, अभी के लिए टेक्निकली कोई खास रेजिस्टेंस नजर नहीं आता है। यहाँ पर हम इन जनरल यहाँ पर 500 पॉइंट ऊपर, 400 पॉइंट ऊपर एक रेजिस्टेंस कंसिडर कर सकते हैं। मिड कैप के बारे में बात करें तो मिड कैप में भी आप देख पाएंगे फिलहाल यहाँ पर थोड़ी सी तेजी शुरू होती हुई नजर आती है। 31,000 के लेवल से बाउंस बैक देखने को मिल रहा है। वीकली चार्ट पे अगर हम देखने जाएंगे ओवरऑल बुलिश है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। प्रीवियस ट्रेंड बहुत अच्छा था, ये कॉन्सोलिडेट कर रहा है। जैसे ये लेवल टूटेगा एक बड़ा मोमेंटम यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है, बड़े टारगेट्स हमें यहाँ पर मिल सकते हैं। और फिलहाल आप देख पाएंगे यहाँ पर जिस प्रकार से गिरावट हुई, तेजी आई, गिरावट हुई, तेजी आई, फिर से गिरावट हुई, ये लेवल से ही आपको ये ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो ये भी एक अच्छी सिचुएशन यहाँ पर दिखाई दे रही है। एक शॉर्ट टर्म का यहाँ पर आपको ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है और मोमेंटम कंटिन्यू रहता हुआ नजर आ सकता है। स्मॉल कैप के बारे में बात करें तो स्मॉल कैप में ओवरऑल आपको फिलहाल पिछले दो महीने से साइडवेज मोमेंटम ही नजर आता है। अगर हम वीकली चार्ट पे जाएंगे तो वीकली चार्ट पे पता चलता है सितंबर के बाद आपको साइडवेज मोमेंटम तीन महीने से आपको यहाँ पर कोई खास मोमेंटम देखने को नहीं मिला है। जिस हिसाब से कंटिन्यूसली नीचे आ रहा था, ये लेवल जैसे ही टूट गया तो यहाँ पर रिकवरी अच्छी हो गई, ट्रेंड आपको बदलता हुआ नजर आया, लेकिन यहाँ पर पॉजिटिव ट्रेंड कंटिन्यू नहीं रहा। आपको फिलहाल यहाँ पर साइडवेज ट्रेंड देखने को मिल रहा है। जब तक ये जोन में ये ट्रेड कर रहा है, हम बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। इसके ऊपर जाता है तो एक तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं 11,000 तक की। अगर यहाँ पर ये नीचे का लेवल टूट जाता है तो हम वापस यहाँ पर गिरावट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन nifty स्ट्रांग हो रहा है, मतलब लार्ज कैप स्ट्रांग है, मिड कैप स्ट्रांग है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि स्मॉल कैप में भी कोई बड़ी गिरावट फिलहाल तो देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि ऑलरेडी एक अच्छी खासी गिरावट आपको देखने को मिली है और टेक्निकली कोई ऐसा संकेत नजर नहीं आता है कि यहाँ पर इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिले। सबसे पहला स्टॉक जहां पर हम नज़र बनाकर रखेंगे, खरीदारी की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, वो है HDFC लाइफ। हमने डिटेल में भी डिस्कशन किया था कि यहां पर 550 के ऊपर जाता है तो खरीद सकते हैं और यहां पर एक अच्छी रैली देखने को मिली जो हमने स्विंग टारगेट्स डिस्कस किए थे ऑलरेडी यहां पर कंप्लीट हो चुके हैं। अभी यहां पर ये 600 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस नजर आता है, जिस हिसाब से कंटिन्यूसली आपको ये 525 के लेवल से पाँच सौ छियासी के लेवल तक ये आता हुआ नजर आया है। ये 600 का रेजिस्टेंस भी नज़दीक नजर आता है। यहाँ पर हम थोड़ा सा कंसोलिडेशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जितना अच्छा कंसोलिडेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा, दो वीक का कंसोलिडेशन हुआ, एक वीक का हुआ तो भी इनफ है। यहाँ पर हम कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट पे खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। बीस पच्चीस रुपये से ज़्यादा का स्टॉप लॉस यहाँ पर मेरे हिसाब से तो नहीं लगना चाहिए। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी HDFC लाइफ में हमें मिल सकती है, क्योंकि बहुत बड़ा कंसोलिडेशन यहाँ पर ऑलरेडी चलता हुआ नजर आता है। ये गिरावट के बाद आप देखिए इसी कैंडल में स्टॉक ने यहाँ पर ट्रेडिंग की है पिछले कई महीनों से, तो अगर ये ब्रेकआउट होता है तो स्टॉक इजीली ऊपर जा सकता है। दूसरा स्टॉक है बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस में यहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी लॉन्ग टर्म investing के लिए नजर आती है। स्टॉक में एक बहुत अच्छी रैली देखने को मिली, उसमें भी पर्टिकुलरली ये कैंडल बहुत ही ज़्यादा मजबूत थी। इसका जो लोअर एंड हो जाता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह हो जाती है जहाँ से हम बाइंग करने के बारे में सोच सकते हैं। वीकली चार्ट पे हमें थोड़ा सा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे स्टॉक में आपको बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिला, कंटिन्यूअसली ये ऊपर जाता हुआ नजर आया। अब फिलहाल हमें ये रिट्रेस करता हुआ नजर आता है, तो साढ़े छः हज़ार का लेवल बेस्ट एरिया है जहां पर हम खरीदारी अटेम्प्ट कर सकते हैं। वीकली चार्ट के हिसाब से यहाँ पर हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा नजर आता है। मंथली चार्ट पर भी अगर हम देखने जाते हैं तो यहाँ पर भी आप देख पाएंगे जो तेज़ी की कैंडल है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत है और जो गिरावट की कैंडल है उसमें कोई बड़ा मोमेंटम आपको नज़र नहीं आता है। एक नेगेटिव पॉइंट मुझे जो यहाँ पर नज़र आया वो ये है कि एक बेस बनाकर स्टॉक में ये गिरावट देखने को मिली है, तो साढ़े छः हज़ार के लेवल से एक पॉसिबल ही हो सकता है कि ऊपर जाएगा, ये सात हज़ार का रेजिस्टेंस लग सकता है, फिर नीचे आएगा या ऊपर जाएगा, वो बाद की बात है। लेकिन ये लेवल खरीदारी का अटेम्प्ट करने का लेवल है, तो यहाँ पर हम खरीदारी कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है। नेक्स्ट स्टॉक है विप्रो। विप्रो पर भी हमने डिटेल में डिस्कशन किया था। यहाँ पर भी फिलहाल हम खरीदारी की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। आईटी सेक्टर में ऑलरेडी अच्छी रिकवरी आ चुकी है, विप्रो में इतनी रिकवरी देखने को नहीं मिली है। स्टॉक ये भी कोई खराब नहीं है, यहाँ पर हम अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, एक अच्छा मौका हमें मिल सकता है क्योंकि स्टॉक में बहुत बड़ा रिट्रेसमेंट ऑलरेडी हो चुका है। क्योंकि 2020 में ये जो लो बनाया था मार्च के क्रैश के बाद, उसके बाद जो स्ट्रॉन्ग आपको तेजी देखने को मिली है उसका फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट ऑलरेडी मंथली चार्ट पर हो चुका है। तो यहाँ पर फिलहाल आप देख पाएंगे चार पाँच महीने से कंसोलिडेशन ही हो रहा है, भले ही गिरावट हो रही है लेकिन कोई बहुत बड़ा मोमेंटम नहीं हो रहा है। जितनी यहाँ पर तेजी चल रही थी, जितनी यहाँ पर गिरावट चल रही थी, उस हिसाब से कुछ काम नहीं हुआ है पिछले तीन चार महीनों में। तो यहाँ पर मार्केट में इसी प्रकार से काम होता है, ट्रेंडिंग होता है, साइडवेज होता है, ट्रेंडिंग होता है। अभी ऑलरेडी साइडवेज चल रहा था, तो यहाँ पर हम ट्रेंडिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर ये लेवल आपको क्रॉस होता हुआ नजर आता है तो हम यहाँ पर खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। हमारा जो लेवल होता है फोर ट्वेंटी फाइव के ऊपर खरीदारी बनती है और हमारा जो स्टॉप लॉस बनेगा थ्री सेवेंटी फाइव के आसपास हमारा स्टॉप लॉस बनेगा। पचास रुपये पर शेयर का स्टॉप लॉस नजर आता है। ऑफकोर्स बड़ा स्टॉप लॉस है लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए है। यहाँ पर हम अगर खरीदारी करते हैं तो ऑलमोस्ट यहाँ पर इस प्रकार से काम सोच सकते हैं कि भाई बॉटम फिशिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। बॉटम फिशिंग एक्चुअली नहीं होगा क्योंकि हम यहाँ पर नहीं खरीद रहे हैं, यहाँ पर नहीं खरीद रहे हैं, इसके ऊपर ही खरीद रहे हैं। एकदम बॉटम फिशिंग तो इसे नहीं कह सकते हैं, लेकिन फिर भी हम ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि स्टॉक को लोअर लेवल पर ही पकड़ने का है जहां पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारा बहुत ही अच्छा हो जाता है। पचास रुपये का हमारा रिस्क है, यहाँ पर रिवॉर्ड देखिए 700 प्लस का, 700 का टारगेट भी अगर हम पकड़ते हैं, 700 720 का हमारा ऑल टाइम आया था, तो इस हिसाब से देखने जाएंगे तो वन इस टू सिक्स का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पर दिखाई पड़ता है। देखिए मैं आपको यहाँ पर सिर्फ ऐसे नहीं बता रहा हूँ कि स्टॉक भाई इधर से इधर चला जाएगा, एक बार में नहीं जाने वाला है, टाइम लगने वाला है, एक अप्रॉक्सीमेटली एक दो साल तो लगने ही वाले हैं। लेकिन हम यहाँ पर ये प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं, इसके खेलने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई स्टॉक इसके ऊपर हम निकलता है तो हम यहाँ पर खरीदारी अटेम्प्ट करेंगे और मान लेंगे कि यहाँ पर बॉटम बन गया है। भले ही स्टॉक में फिर आपको थोड़ा सा कॉन्सोलिडेशन देखने को मिले, यहाँ पर आप देखेंगे पहले भी ऐसे रिट्रेसमेंट्स आपको देखने को मिले हैं, स्टॉक आपको यहाँ पर नीचे आता हुआ नजर आया है, उसके बाद रिकवरी में कई बार टाइम भी लग गया है, स्टॉक यहाँ पर नीचे आया, टाइम लग गया, एक साल लग गया, लेकिन ये लो लेवल वापस टेस्ट नहीं हुआ था, गिरावट हुई लेकिन वापस स्टॉक वहीं से आपको ऊपर जाता हुआ नजर आया। तो बस इसी प्रकार का हम कोशिश करेंगे कि यहाँ पर खरीदारी अटेम्प्ट कर सकते हैं, यहाँ पर स्टॉप लॉस लेके स्टॉक ऊपर जाता है, यहाँ पर गिरावट अगर देखने को मिलती भी है तो भी पॉसिबली ये लेवल वापस टेस्ट नहीं होगा और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ हम काम कर सकते हैं। इस हिसाब से यहाँ पर विप्रो में काम किया जा सकता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.